Hello everyone, welcome to ixamBee student. My name is Kailash Tiwari. दोस्तों बहुत स्वागत है हमारी एक नई सीरीज में, एक नए जोश के साथ, एक नए जुनून के साथ। और ये सीरीज हमारी है Agriculture MCQs की, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हम यहाँ पे डिस्कस कर, डिस्कस करेंगे। और हम ये क्यों डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि आप सभी को पता है कि अभी हमारे बहुत सारे एमएससी एंट्रेंस के एग्जामिनेशन लाइंड अप हैं। सो, अगर आप देखेंगे चाहे जीबी पंत यूनिवर्सिटी का हो, चाहे यूपी कैटेट का हो, या फिर पेट का है, या फिर अगर आप देखेंगे यहाँ पे आईसीए एग्जामिनेशन होना है, सभी जून के मंथ में होने वाले हैं। सो, ये सारे ही हमारे लिए एग्जाम में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। इसके अलावा आप अगर अभी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन देखेंगे तो डी ट्रिपल एस बी का कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन है, एस टी ए का एग्जामिनेशन होगा, ए जी टी ए का एग्जामिनेशन होगा, तो हमारे बहुत सारे एग्जामिनेशन भी अलाइंड है। ऐसे में हम ixamBee की तरफ से, क्योंकि ixamBee प्रतिबद्ध है आपकी प्रिपरेशन को 50% फास्टर बनाने के लिए, आपके लिए लेकर आए हैं रैपिड फायर सेशन। मैं हमेशा कहता हूं कि टाइम की वैल्यू है, चाहे वो आपका टाइम हो चाहे वो मेरा टाइम हो। सो, ऐसे में हम रैपिड फायर सेशन करेंगे। General Agriculture आज हमारा टॉपिक रहेगा। ऐसे ही हम आगे आने वाले दिनों में 20 दिन कंटिन्यूअस यहाँ पे आपके लिए सेशन लेकर आने वाले हैं। और इन सेशन में आप ट्रस्ट करिए कि आपको बहुत सारे क्वेश्चन आपके आने वाले एग्जामिनेशन में रिफ्लेक्ट होंगे, उसकी गारंटी आपको मैं देता हूं। और न सिर्फ हम यहाँ पे क्वेश्चन एंड आंसर डिस्कस करेंगे जैसा कि आप बहुत जगह देखते होंगे, बल्कि हम ये देखेंगे कि क्वेश्चन क्या है, ऑप्शंस क्या है, आंसर कैसे डिसाइड होगा, या फिर और क्या चीजें इसमें हो सकती हैं। ओके, सो बने रहिएगा हमारी सारी सीरीज में। आज का हम General Agriculture का है, बट साथ में हमेशा आपको ये करना है कि आज हम जो 25 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, मुझे एंड में आपको बताना है कि आपके 25 में से 25 क्वेश्चन मार्क्स आए या फिर कितने मार्क्स आपके आए हैं। स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। सिंपल सा क्वेश्चन है, what was था, क्या था, है ना, है कि बात हम नहीं कर पा रहे हैं आज, उसका रीजन है क्योंकि उसका बड़ा रीजन है क्लाइमेट चेंज। के क्लाइमेट चेंज को भी यहाँ पे ध्यान रखते हुए डिस्कस करेंगे क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन आजकल क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड आ रहे हैं। What was the primary objective of the Green Revolution in India? Green Revolution लाने के पीछे क्या मुख्य कारण था? ऑप्शन देखिए, to promote the sustainable farming, ये तो बात ही किसने की, उस समय हमारा पेट भर जाता, ये बड़ी बात थी। सेकंड आप देखिए, to achieve the self sufficiency in the food grain production, ये बिल्कुल सही बात है, हमको सेल्फ सफिशिएंसी चाहिए थी, मतलब हमको जो वो लाल गेहूं के दानों के लिए अमेरिका का मुंह देखना पड़ता था वो ना देखना पड़े, इसलिए हम ये करना चाहते थे। टू कंजर्व नेचुरल रिसोर्सेज, ये बात ना हमने की ना हमने ध्यान दी। To promote organic farming practices, no, क्योंकि जो ग्रीन रेवोल्यूशन आया वो एक बहुत हैवी कॉस्ट में आया है, और ये बात आप सभी को यहाँ पे समझने की है। थोड़ा सा ये भी समझिए क्योंकि ये जो हैवी कॉस्ट है, ये हैवी कॉस्ट क्या है। सबसे पहले तो देखिए कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन इंक्रीज हुई। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आप कहेंगे sir cost of production increase हुई तो आउटपुट भी तो इंक्रीज हुआ, इनकम भी इंक्रीज हुई, बट आज के टाइम पे आप देखिए कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन ज्यादा बढ़ती जा रही है, इनकम में उतना चेंज नहीं आ रहा है।
तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन इंक्रीज हुई, इसका मतलब क्या है? जो केमिकल्स थे उनका यूज ज्यादा हुआ, चाहे वो फर्टिलाइजर हैं या चाहे पेस्टिसाइड्स हैं, और इसके साथ साथ इरिगेशन। और यही एक कारण है जहां इरिगेशन नहीं था वहां ग्रीन रेवोल्यूशन नहीं आया। अगर आप देखेंगे यूपी में, पंजाब में, हरियाणा में, यहाँ पे ग्रीन रेवोल्यूशन देखने को मिला, बिहार में, बट सदर्न पार्ट में ये नहीं देखने को मिला। और उसका रिजल्ट क्या है? इतने केमिकल्स यूज करने का रिजल्ट ये है कि आज हमारा जो एक्वीफर है, ग्राउंड वाटर लेवल है, वो डिप्लीट के साथ साथ पोल्यूट भी हो गया है। कैंसर ट्रेन का चलना क्या मतलब है? यही मतलब है कि हमने इतना पोल्यूशन के साथ खिलवाड़ किया। बट आज देखिए, उस समय की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ये मेन ऑब्जेक्टिव था, और ऑब्जेक्टिव क्या था? सेल्फ सफिशिएंसी चाहिए थी। आज हम सेल्फ सफिशिएंट है, हमारा पेट भरा हुआ है। अब हम किसकी बात कर रहे हैं? सस्टेनेबल फार्मिंग की। हम किसकी बात कर रहे हैं? कंजर्व नेचुरल रिसोर्सेज करने की, ऑर्गेनिक फार्मिंग की। इसीलिए आप देखिएगा लास्ट टू लास्ट बजट में गवर्नमेंट ने ऑर्गेनिक फार्मिंग की बात की, लास्ट बजट में गवर्नमेंट ने नेचुरल फार्मिंग की बात की गई है। सो गवर्नमेंट किसकी तरफ ध्यान दे रही है? इसकी तरफ दे रही है, क्योंकि अगर सस्टेनेबिलिटी नहीं है तो कुछ भी नहीं है। आज के टाइम पे आप सारे अवार्ड देखिए किस चीज़ के लिए मिलते हैं? सस्टेनेबिलिटी के लिए, क्लाइमेट चेंज के लिए। जितने भी वर्ल्ड फूड प्राइज रिसेंट में दिए जा रहे हैं सब किसके लिए दिए जा रहे हैं? क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड चीजों के लिए। कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा 2023 जो बीत गया साल, उसमें किसको वर्ल्ड फूड प्राइज मिला था? अच्छा, मैं आपको बता देता हूँ, ये हाइडी कुन को मिला था। अगेन उनको क्यों मिला था? माइंस टू वाइन्स ये बोला जाता है उनके लिए। माइंस को उन्होंने कन्वर्ट किया वाइन्स में, मतलब जहां पे युद्ध स्थल थे, माइंस बिछी हुई थी, अंडरग्राउंड माइंस थी, वहां पे उन्होंने चेंज करके वाइन मतलब अंगूर उगाना शुरू किया। तो ये इस ये बड़ा उनका काम था। इससे पहले किसको मिला है वो आप बताइएगा, क्योंकि उनका बहुत पुराना ओरिजिन इंडिया से ही है। तो कुछ कुछ चीजें ध्यान में रखिए, और ये बहुत एक इंपॉर्टेंट इशू है। ये क्यों इंपॉर्टेंट इशू है? सीओपी 28 रिसेंट में हेल्ड हुई, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से आप देखेंगे प्रधानमंत्री मोदी जी वहां पे गए थे, नाबार्ड का इसमें बहुत बड़ा रोल है। तो ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। सीओपी 28 क्लाइमेट चेंज बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, जरूर ध्यान देके पढ़िए, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको मिलेंगे। सिंपल क्वेश्चन हमें क्या मिलता है? Which one of the following is a green house gas मिलता है ना, तो इससे रिलेटेड और क्वेश्चन भी हमें मिल सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। कौन सी ब्रांच है सॉइल साइंस की जो कंसर्न्ड है किससे? Formation, classification and distribution of soil. तो जहां पे फॉर्मेशन की बात आ गई, डिस्ट्रीब्यूशन या क्लासिफिकेशन की बात आ गई, मतलब किसकी बात आ गई है? पीडोलॉजी की। पीडोलॉजी मतलब सॉइल फॉर्मेशन की स्टडी को। अब क्वेश्चन आता है इडेफोलॉजी क्या है? इडेफोलॉजी क्या है? जब हम सबस्ट्रेट के लेवल पे बात करते हैं, मतलब जब हम सॉइल को एज अ पोषण करता है या फिर जहां पे हम उसको सबस्ट्रेट मान के स्टडी करते हैं उसको हम इडेफोलॉजी बोलते हैं। पेट्रोलॉजी क्या है? रॉक्स की स्टडी है अंडर जियोलॉजी। जियोलॉजी क्या है? जहां पे हम सारी पारिस्थितिकी को पढ़ते हैं। सो ये क्या है, किससे क्वेश्चन से रिलेटेड है? सॉइल की साइंस की स्टडी से रिलेटेड। करेक्ट आंसर क्या है? पीडोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। Which of the following is the apex bank of for the agriculture credit in India? Agriculture credit को देखने वाला जो एपेक्स बैंक है वो कौन सा है? नाबार्ड है। डाउट क्या होता है सर, क्या ये रेगुलेटरी बैंक है? नहीं।
कई बार क्या होता है, और खासकर ये मिसनॉमर हो चुका है क्योंकि हम बोलते हैं कि हम किसकी प्रिपरेशन कर रहे हैं, रेगुलेटरी बॉडी की। हम कहते हैं कि रेगुलेटरी बॉडी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आरबीआई है, नाबार्ड है, सेबी है, बस यहीं पे ही गड़बड़ हो जाती है। क्योंकि अगर आप देखेंगे रेगुलेटरी बॉडी आरबीआई तो है, सेबी भी है, बट नाबार्ड नहीं है। नाबार्ड क्या है फिर? नाबार्ड क्या है? DFI, developmental financial institution. SIDBI क्या है? डेवलपमेंटल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। मतलब ये किसी पर्टिकुलर एक सेक्टर का विकास करते हैं, फाइनेंशियल हेल्प पहुंचाते हैं, स्कीम्स बनाते हैं, ये इनका काम है। रेगुलेटरी का क्या मतलब होता है? जो रेगुलेशन देखता है, तो मॉनेटरी पॉलिसी को कौन रेगुलेट करता है? आरबीआई। स्टॉक एक्सचेंज को कौन रेगुलेट करता है? सेबी, है ना। तो ये रेगुलेटरी बॉडीज है, नाबार्ड रेगुलेटरी बॉडी नहीं है, याद रखिएगा। अब क्योंकि national bank for agriculture and rural development है, तो ये क्या करता है? Agriculture क्रेडिट के फ्लो को, सारी चीजों को मैनेज करता है। यहाँ पे देखिए आरबीआई क्या है? रेगुलेटरी, हमारी reserve bank of India regulatory body है, किसको रेगुलेट कर रही है? मॉनेटरी पॉलिसी को। सिडबी क्या है? Small industries developmental bank of India, small industries MSME की बात। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया क्या है? पीएसयू है, government of bank, government of India का पब्लिक सेक्टर बैंक है। ओके, टारगेट करना है, सभी को टारगेट करिए। मैं आपको बता दूं, अगर आप एसबीआई को टारगेट करते हैं, नाबार्ड को टारगेट करते हो, डेफिनेटली आरबीआई का भी आपको प्रिपरेशन आपकी होती है, और जब ये होती है तो सिडबी भी कहीं ना कहीं टारगेट आता है, और इन सभी में जॉब बहुत अच्छी है। क्यों हम सिर्फ एएफओ की तरह देखें, ये भी जॉब अच्छी है। आज यूपीएससी का रिजल्ट है, आपने देखा कि आरबीआई में जो एक लड़की वर्क कर रही थी उसकी सिक्स्थ रैंक है। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल भरे हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल फिश फार्मर्स डे किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? फिश फार्मर नेशनल मतलब इंडिया से रिलेटेड है। किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? टेंथ ऑफ जुलाई को। क्यों किया जाता है? क्योंकि आप यहाँ पे देखेंगे जो डॉक्टर हीरा लाल चौधरी थे और उनके जो कलीग थे डॉक्टर के एच एलिकुनी, उनका इंडियन फिशरीज में एक बहुत बड़ा रोल था। और वो रोल क्या था? जो आईएमसीज है, इंडियन मेजर कार्प। हम इंडियन मेजर कार्प किसे कहते हैं? रोहू, कटला एंड मृगल। तो ये तीनों ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। लेबियो रोहिता रोहू का नाम है, कटला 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 का साइंटिफिक नेम है, मृगल का क्या है? सिरिनस मृगला, है ना। तो तीनों के नेम याद करना भी इजी है। रोहू में रो, अ, लेबियो रोहिता, है ना, रोहिता आ गया कुछ रोहू से रिलेटेड। कटला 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 का साइंटिफिक नेम, सिरिनस मृगला मृगल का साइंटिफिक नेम ना। तो ऐसे याद रखिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा जाता है नाबार्ड जैसा एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। तो आईएमसी किसको हम बोलते हैं? हम इंडियन मेजर कार्प में, क्योंकि कार्प्स का बहुत ज्यादा कंजम्पशन होता है। ओके, और ये कार्प्स का जब भी वर्ड हम यूज करते हैं तो किसकी बात आती है? फ्रेश वाटर फिशरीज की, हमेशा याद रखिएगा। और अगर हम वर्ड यूज कर रहे हैं सार्डाइंस, क्योंकि बहुत टाइप के सार्डाइंस होती हैं, तो वो कहाँ से आ, वो कहाँ की सिस्टम की है? मरीन सिस्टम की। फ्रेश वाटर मतलब जो हमारे फ्रेश वाटर में होती है, मरीन वाटर मतलब समुद्र में है। यहाँ पे अगर हम सैलिनिटी के लेवल की बात करेंगे पॉइंट फाइव पीपीटी से कम, यहाँ पे हम सैलिनिटी की बात करेंगे थर्टी पीपीटी से ज्यादा की बात है। ओके, इसके बीच का जो पार्ट है वो ब्रैकिश वाटर में आता है। सो, इन्होंने एक रिप्रोड्यूसिंग मेथड इंड्यूस की थी इंडियन मेजर कार्प में, वो उसको क्या बोलते हैं? Hypophysation technique, which eventually led to a revolution in inland aquaculture. तो ये इस वजह से हम इस दिन national fish farmer day celebrate करते हैं। IMC, Indian major carp, minor carp, ये अपने माइंड में क्लियर रखिएगा, क्योंकि तीन टाइप की फिशरीज है, इनलैंड फिशरीज है, ब्रैकिश वाटर फिशरीज है और साथ ही साथ मरीन वाटर फिशरीज है। तीनों की ही कौन कौन सी मेजर ब्रीड्स हैं ये ध्यान रखिएगा, जिस दिन हम फिशरीज पढ़ेंगे तो फिर से डिस्कस करेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the percentage composition of nitrogen in the DAP. Simple question, ये क्या क्वेश्चन है? 9, 18, 27, 36 एंड 46 किसका कंपोजिशन पूछा है? नाइट्रोजन का पूछा है। आप सभी को पता होगा जो नाइट्रोजन का है डीएपी में 18% नाइट्रोजन होती है और 46% फास्फोरस होता है। अगर हम यहाँ पे यूरिया की बात करते हैं तो यूरिया में 46% नाइट्रोजन होता है, वहां पे दूसरे दूसरा फर्टिलाइजर नहीं होता है। अभी आपको पता होगा दो तीन चीजें यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। एक स्कीम है प्रधानमंत्री भारतीय जन उर्वरक परियोजना, पीएम बीजेपी है ना, प्रधानमंत्री बीजेपी वैसे भी लागू हो जाता है, जो हमारे पीएम है वो बीजेपी के हैं। तो प्रधानमंत्री भारतीय जन उर्वरक परियोजना, इसके अंदर क्या किया गया कि जो भारत टैग दिया गया, भारत टैग का क्या मतलब है? सिंगल ब्रांड नेम के अंदर सारे फर्टिलाइजर बिकेंगे। ऐसा ना हो कि फार्मर को लगे भैया इफ्को का फर्टिलाइजर अच्छा है, एनएफएल का अच्छा नहीं है, तो मैं अगर इफ्को का नहीं मिला तो एनएफएल का दुगना डाल देता हूँ, क्योंकि यूरिया चाहे किसी का भी बना हो 46% नाइट्रोजन ही देगा। तो ये सारे लॉसेज ना हो, और केमिकल है, बहुत बड़ी कॉस्ट जाती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, बहुत बड़ी सब्सिडी इसमें दी जाती है, केमिकल से बेनिफिट बहुत ज़्यादा नहीं, इसलिए सब किया जा रहा है। और इसके अंदर चार फर्टिलाइजर अभी आप देखेंगे, यूरिया है, डीएपी है, एमओपी है और एनपीके है। ओके, एमओपी और एनपीके। इसके साथ साथ अगर आप देखेंगे यूरिया की, अगर हम जब भी प्राइस की बात करते हैं, क्योंकि यूरिया 45 केजी के बैग में ही आजकल आने लगा है, हालांकि 50 केजी के बैग में भी आता है, तो आप देखेंगे 242 इसका प्राइस है और इसका प्राइस 268 है। सिमिलरली अगर आप डीएपी का देखिए ना, अभी मार्केट में किस रेट में बिकता है आप मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में, बट जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने फिक्स किए हैं वो प्राइसेस ये फिक्स किए हैं। सिमिलरली डीएपी का है, उसका 1200 रुपीज का बैग है, मार्केट में कितने का मिलता है आप मुझे बताइएगा अगर किसी को पता है तो। अब क्या हुआ था, अभी दो साल पहले आप देखेंगे इंटरनेशनल प्राइसेस जो फर्टिलाइजर्स के हैं, रॉ मटेरियल के, वो इतने ज्यादा बढ़ गए कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को इसमें सब्सिडी फर्दर 700 रुपीज इंक्रीज करनी पड़ी। फर्दर 700 इंक्रीज करनी पड़ी, मतलब पहले कितनी मिलती थी 500 रुपए की, मतलब टोटल सब्सिडी कितनी की दी जा रही है 1200 की, और फार्मर को बैग कितने का पड़ रहा है 1200, मतलब गवर्नमेंट के लिए कॉस्ट कितने की है 2400 की। तो समझिए कितनी बड़ी सब्सिडी इसमें दी जाती है। तो ये थोड़ा सा समझना है क्योंकि ये सारी चीजें हमारे नेगेटिव पॉइंट है कहाँ, क्लाइमेट चेंज के लिए, मतलब इन सब की वजह से क्लाइमेट चेंज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। आईसीआर का एबायोटिक स्ट्रेस मैनेजमेंट लोकेटेड कहाँ है, है ना। स्ट्रेस मैनेजमेंट हमें भी अपने जीवन में करना है, बट यहाँ पे बात हो रही है एबायोटिक की। तो एबायोटिक स्ट्रेस मैनेजमेंट कहाँ लोकेटेड है, बारामती महाराष्ट्र में। अब अगर एबायोटिक स्ट्रेस के लिए मैनेजमेंट के लिए इंस्टीट्यूट है तो डेफिनेटली बायोटिक के लिए भी होगा। बायोटिक के लिए कहाँ पर है, बायोटिक के लिए कहाँ है, रायपुर छत्तीसगढ़ में। ओके, तो दोनों ही चीज याद रखिएगा क्योंकि ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। कौन सी important productive wheat contributing zone है?
सभी को पता है 15 हमारी एग्रोक्लाइमेटिक जोन है, उसमें कौन सी जोन है जहां पे वीट सबसे ज्यादा ग्रो किया जाता है। आप देखिए north west plain, north east plain, north east की जब हम बात करेंगे तो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हो गए, नहीं, क्योंकि इधर आप देखेंगे पहाड़ी इलाका इतना कोई बड़ा ज्यादा प्रोडक्शन नहीं होता है। और हाँ, यहाँ पे क्या बोलता है, wheat productive. Then central zone, central zone में वीट प्रोड्यूस होता है, क्योंकि एमपी में भी आप देखोगे एमपी की सेकंड रैंक रहती है, पेनिनसुलर रीजन तो नीचे हो गया, वहां पे इतना नहीं है। तो हमारे पास दो ऑप्शन बचे, नॉर्थ वेस्टर्न प्लेन और सेंट्रल जोन। बट आप दोनों में देखेंगे जो सबसे ज्यादा प्रोडक्शन है वो कहाँ पे होता है, नॉर्थ वेस्टर्न प्लेन में। कैसे, किसकी फर्स्ट रैंक है, यूपी की। सेकंड रैंक किसकी है, एमपी की। थर्ड रैंक किसकी है, पंजाब की। कहाँ पे आता है, नॉर्थ वेस्टर्न प्लेन्स में। ये चीज ध्यान रखना है, इसके अकॉर्डिंग हमें थोड़ा सा लॉजिक लगा के भी आंसर करने हैं। Okay, A situation when the rainfall deficiency is 25% more of the long term average, it is classified. क्या बोलते हैं भैया रेनफॉल के बेसिस पे, सिंपल दिमाग ही नहीं लगाना है। रेनफॉल हमने किसके अंदर पढ़ा, मेट्रोलॉजी के अंदर। तो कैसा ड्रॉट है, मेट्रोलॉजिकल ड्रॉट है। मतलब हमने जो मौसम के कुछ पैरामीटर्स बनाए हैं उसके अकॉर्डिंग ये बात कर रहा है, तो ये किसकी बात होगी, मेट्रोलॉजिकल ड्रॉट की बात होगी। सिंपल सा क्लासिफिकेशन होता है ड्रॉट का, बहुत टाइप से क्लासिफाई किया जाता है। हाइड्रोलॉजिकल ड्रॉट क्या है, हाइड्रो मतलब वाटर, वाटर की बात जब हम करते हैं ग्राउंड वाटर लेवल से तो मतलब हाइड्रोलॉजिकल ड्रॉट है। एटमॉस्फेरिक ड्रॉट, एटमॉस्फेयर से related. Physiological drought, physiological stage से रिलेटेड ड्रॉट है, वैसे ड्रॉट नहीं है बट जिस समय पानी चाहिए था उस समय नहीं है, तो physiological drought. 21 days after sowing CRI stage, पानी नहीं मिला, क्या है, फिजियोलॉजिकल ड्रॉट। सिमिलरली आप देखेंगे तो यहाँ पे तो क्या करेक्ट आंसर क्या है, मेट्रोलॉजिकल ड्रॉट है। लास्ट ईयर आप देखिए लगभग 365 दिन एक्सट्रीम वेदर कंडीशंस रही है। ये बहुत एक नेगेटिव चीज है, इसको थोड़ा सा समझिएगा क्योंकि क्लाइमेट चेंज के प्रति आपकी इंफॉर्मेशन अच्छी होनी चाहिए, आपको समझ आना चाहिए कि उसके क्या मायने हैं। एक्सट्रीम वेदर डे का मतलब ये होता है कि पिछले साल लगभग सारे ही दिन नॉर्मल कंडीशन तो रही नहीं, कहीं ज्यादा सूखा पड़ रहा है, कहीं ज्यादा बारिश हो रही है, कहीं ज्यादा गर्मी पड़ रही है, तो मतलब समझिए कि कितना चेंज हमारे अर्थ में आता जा रहा है। इसके अलावा देखेंगे जो इंटरनेशनल वेबसाइट फॉर ड्रॉट है वो क्लासीफाई करते हैं मेट्रोलॉजिकल, मतलब वही कि ड्राई वेदर पैटर्न के अकॉर्डिंग, हाइड्रोलॉजिकल वाटर के अकॉर्डिंग, Agriculture Agriculture क्रॉप्स के अकॉर्डिंग, इकोलॉजिकल इकोलॉजी के अकॉर्डिंग, सोशल इकोनॉमिक, पानी है हम खरीद नहीं पा रहे हैं, ये भी एक टाइप का ड्रॉट ही है, फिर सूखा ही है, उसको हम सूखा ही कहेंगे। सो ये क्या है, सारी चीजें ड्रॉट के अकॉर्डिंग क्लासीफाई होती है। क्वेश्चन हमसे बहुत टाइप से पूछा जाता है। जेनेटिक्स का क्वेश्चन आ गया, सिंपल क्वेश्चन है कि सेल डिवीजन का। Daughter cell produce after the mitosis will have dash number of chromosome as an original cell. Mitosis में क्या होता है, सिंपल डिवीजन है, इक्वेशनल डिवीजन इसको बोला जाता है। तो जितने क्रोमोसोम पहले थे उतने ही क्रोमोसोम रहेंगे, बस वो हाफ हो जाते हैं और फिर से वो जब इंटरफेज में जाएंगे तो फिर वो डबल हो जाएंगे। क्योंकि मैं हमेशा कहता हूँ, देखो क्या होता है, आप मूवी देखने गए, आप मूवी देख रहे थे, अचानक से इंटरवल हो गया, आपने पॉपकॉर्न खा लिया, आप फिर से कहाँ आ गए, मूवी देखने। सिमिलरली यही चीज होता है हमारी एम साइकिल में, या फिर हम कहते हैं सेल डिवीजन में। सेल डिवीजन में क्या होता है, हालांकि बस मूवी में मूवी का पार्ट ज्यादा होता है, यहाँ पे एम जो फेज है ये छोटा होता है, बाकी क्या होता है इंटरफेज। अब देखिए मूवी और इंटरवल वाली बात यहाँ पे भी आ जाती है, इंटरफेज। तो इंटरफेज में क्या है, G two G one gap one phase है, सिंथेसिस फेज है और जी टू फेज है, और ये एम फेज है। एम फेज क्या है, माइटोसिस या फिर मियोसिस, है ना। तो यहाँ पे क्या माइटोसिस, माइटोसिस में क्या होता है, क्रोमोसोम, जो ये क्रोमोसोम था जिसकी इतनी क्रोमेटिड थी वो एक से दो सेल में चला जाता है ऐसे, और फिर अब ये क्या होता है, क्रोमोसोम नंबर तो उतना ही है, बस कंटेंट उसका हाफ हो गया, तो वो कंटेंट कब बनता है फिर से सिंथेसिस फेज में। तो यहाँ पे क्या पूछा है, क्या रहेगा, सेम रहेगा, कोई चेंज यहाँ पे नहीं आने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, crop which are grown to supplement the growth of main crop. Main crop हमने लगाई है, उसमें सप्लीमेंट करने के लिए हम दूसरी क्रॉप लगा रहे हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, ट्रैप क्रॉप बोलते हैं। ट्रैप क्रॉप क्या है, दबोचने के लिए। किसको दबोचना है, इंसेक्ट को दबोचना है। क्यों दबोचना है, क्योंकि वो उसको खराब कर देगा। स्मूदर क्रॉप्स क्या है, जिसका स्मूदरिंग इफेक्ट होता है, मतलब हमारी क्रॉप को कवर कर दे, हमारी सॉइल को कवर कर दे, किसी को छाया दे दे। छाया देने से क्या होगा, इवेपोरेशन लॉसेस हमारे बच जाते हैं, तो उसको स्मूदर क्रॉप बोलते हैं। या फिर हम कहते हैं कि this crop, या फिर जिसे हम बोलते हैं ब्रॉड लीफ या फिर ब्रॉड कैनोपी टाइप क्रॉप्स होते हैं, उनका क्या होता है, स्मूदरिंग इफेक्ट। और स्मूदरिंग इफेक्ट क्या है, यही है। एले क्रॉप, एले क्रॉपिंग क्या होता है, जो यहाँ पे एले क्रॉपिंग ये होता है कि हम एक बड़ी क्रॉप लगाते हैं, पेरिनियल क्रॉप लगाते हैं, उसके साथ अपनी एनुअल क्रॉप्स को ग्रो करते हैं, उसको एले क्रॉप बोलते हैं। बट हम जब ये बात करेंगे कि ऐसी कौन सी क्रॉप हमने लगाई सप्लीमेंट द मेन क्रॉप, उसको हम क्या बोलते हैं, ऑगमेंट क्रॉप। ठीक है, ऑगमेंट क्रॉप उसको बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन है। कंजर्वेशन टिलेज एक टाइप का टिलेज है जहां पे हम कंजर्व करते हैं soil water energy resources. Answer यहीं से आ गया, इतनी लाइन से ही आपको आंसर मिल जाएगा अगर आपको आंसर नहीं पता है तो। Which of the following is essential, clean cultivation has to be done, मुझे नहीं समझ आया क्या है, है ना, हम छोड़ देते हैं। Ratooning is done to avoid the tillage operation, बात ठीक लग रही है कि रटूनिंग कर लेते हैं, बट आपको पता होगा मतलब रटून तो हम एक बार कर सकते हैं, कितने बार तक करेंगे, और रटून हर क्रॉप में भी पॉसिबल नहीं है, तो फिर मतलब केवल शुगर केन में ही कंजर्वेशन टिलेज हो सकता है, ऐसा तो नहीं है। अब देखिए next option, 30% of the soil surface should be covered by crop residue. क्या फायदा होगा, क्रॉप रेसिड्यू से कवर करना है सॉइल को, वाटर लॉसेस बचा रहे हैं, इवेपोरेशन लॉसेस बचा रहे हैं। नेक्स्ट ऑप्शन देखिए, प्राइमरी सेकेंडरी टिलेज, इतना करना पड़ा तो फिर कंजर्वेशन टिलेज ही किस बात का है, तो वो क्या है, कंजर्वेशन करते हुए चलना है। कंजर्व किसको कर रहे हैं, सॉइल सरफेस को कवर करके वाटर को कंजर्व किया जा रहा है। तो ये थोड़ा सा ऐसे पढ़ेंगे तो भी आंसर आप कर पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलिए, primary tillage is completely avoided and secondary tillage is restricted. मतलब प्राइमरी टिलेज हम किसको बोलते हैं, डीप टिलेज। डीप टिलेज मतलब when the tillage operations are greater than 15 centimetre in depth, और जब लेस देन 15 सेंटीमीटर होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, सेकेंडरी टिलेज। ये सिंपल क्लासिफिकेशन होता है, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, कंफ्यूज नहीं होना है। प्राइमरी टिलेज किसको कहेंगे, जहां पे 15 सेंटीमीटर से ज्यादा की खुदाई करनी पड़ रही है या फिर जुताई करनी पड़ रही है, टिलेज ऑपरेशंस करने पड़ रहे हैं, जहां पे टिलेज ऑपरेशन 15 सेंटीमीटर से कम करने पड़ रहे हैं उसको हम सेकेंडरी टिलेज बोलते हैं। इक्विपमेंट आप अपने हिसाब से सोच लीजिए। अब जितने भी हमारे प्लाउइंग इंस्ट्रूमेंट्स होंगे वो सारे प्राइमरी टिलेज में आएंगे, हैरो टाइप हमारे सेकेंडरी टिलेज में आएंगे। सिंपल सी डेफिनेशन होती है। और दूसरा होता है पर्पस, कि पर्पस क्या है। यहाँ पे हमारा क्या है, टर्न the soil, हमको सॉइल को पलट देना है। यहाँ पे हमारा क्या टारगेट है, चर्न the soil, हमको पलटना नहीं है, हमको उसको भुरभुरा बनाना है ताकि हम उसमें अपनी सोइंग कर सकें। तो यहाँ पे क्या दिया है कि क्या करना है, प्राइमरी टिलेज को पूरी तरह से रिस्ट्रिक्ट कर दिया, हटा दिया जाता है, सेकेंडरी टिलेज की जाती है। क्या है ऑप्शन देखिए, minimum tillage, zero tillage, stubble tillage या फिर off season tillage. Stubble mulch तो आपको समझ आ गया कि स्टबल की मल्च डालनी है, तो ये तो यहाँ पे नहीं होगा। ऑफ सीजन में करना है टिलेज, इससे कोई, कोई मतलब नहीं है। सही आंसर क्या है, जीरो टिलेज का। जीरो टिलेज मतलब ये मिनिमम टिलेज के अंदर का ही पार्ट है, जहां पे हम क्या करते हैं, सिर्फ और सिर्फ सीड सोइंग से रिलेटेड करेंगे, तो प्राइमरी टिलेज हम नहीं करते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, why decomposition of rice straw is difficult. बहुत अच्छा क्वेश्चन आ गया। राइस स्ट्रॉ का डिकम्पोजिशन डिफिकल्ट क्यों है, क्यों फार्मर को आग लगानी पड़ जाती है, है ना, यही सबसे बड़ा रीजन है। और उसकी वजह से पोल्यूशन होता है। बाकियों में इतना पोल्यूशन नहीं तो इसी में इतना पोल्यूशन क्यों है? अरे भैया, हरी चीज को आप जलाओगे, हरी चीज मतलब क्या है, लाइफ है। लाइफ है मतलब कार्बन का कंटेंट ज्यादा है, नाइट्रोजन का कंटेंट कम है। जिसमें भी लाइफ है कार्बन कंटेंट ज्यादा है, डिकम्पोज हो गया नाइट्रोजन कंटेंट ज्यादा है, है ना, तो सी एन रेशियो तो है ही ज्यादा। अब देखिए क्या है, rice straw contain silica, silica तो होता ही है और यही एक बहुत बड़ा रीजन भी होता है उसके धुएं और इन सारी चीजों के लिए। Microbial activity decreases in cold weather, जैसे जैसे फसल कटती है हमारा कोल्ड वेदर आने लग जाता है, माइक्रोबियल एक्टिविटी कम हो जाती है, डिकम्पोजिशन की प्रोसेस कम हो जाती है। सी एन रेशियो बहुत ज्यादा हाई है तो बहुत ज्यादा टाइम लगता है। अगेन सी एन रेशियो जिसका ज्यादा हाई होगा उसको डिकम्पोजिशन में उतना ही टाइम लगेगा। सी एन रेशियो जितना कम, सी एन रेशियो क्या है, सिंपल सी बात समझिए ना, कार्बन टू नाइट्रोजन रेशियो। अब मेरी कार्बन 400 है और एक नाइट्रोजन है, अब एक बेचारा नाइट्रोजन इसको कैसे इसको डिकम्पोज करेगा। सी एन रेशियो का मतलब है कि कार्बन टू नाइट्रोजन का क्या रेशियो है। अगर सी एन रेशियो हम कहते हैं कि वन is to twenty है, मतलब ट्वेंटी नाइट्रोजन है वन कार्बन है, ये तो अच्छा रेशियो है, है ना। तो ये चीज हमें देखनी होती है। तो यहाँ पे सारे ही ऑप्शन ठीक हैं, क्योंकि अगर आप यहाँ पे हमने जो देखा उसमें तीनों ही ऑप्शन ठीक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की जब चलेंगे, कौन सी एग्जाम्पल है ट्रैप क्रॉप का। ट्रैप क्रॉप क्या होते हैं, जिसमें हमको दबोचना है, किसको, इंसेक्ट को या फिर पेस्ट को, तो वो क्या है, कैस्टर क्रॉप है। बाकी तो आप देखिए मेज यहाँ पे सीरियल क्रॉप है, है ना, कॉटन हमारी फाइबर क्रॉप हो गई, सोयाबीन हमारी पल्स क्रॉप हो गई, ऑयल सीड क्रॉप हो गई। हम सोयाबीन को कहाँ क्लासीफाई करते हैं, दोनों चीज को ध्यान रखिएगा, इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं, वंडर क्रॉप बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Among the listed option which crop demonstrate notably high tolerance to salt. कुछ भी नहीं करना है, पहला ही ऑप्शन ठीक हो गया, बार्ले। सारी क्रॉप्स यहाँ पे देखिए, बाकी तो सब ऐसी हैं कि जो अच्छा पानी चाहिए, अच्छी कंडीशन चाहिए, बार्ले एक ऐसी कंडीशन है जो टॉलरेट कर जाती है सॉल्ट की कंडीशन को। Preferable soil for tea cultivation, last year का फेवरेट क्वेश्चन। लास्ट ईयर दो एग्जामिनेशन में सीटीसी का फुल फॉर्म, फुल फॉर्म या फिर सीटीसी किससे एसोसिएटेड है ये पूछा गया है ना। अब आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है इसका फुल फॉर्म क्या है।
बताने का मन करता, रोक भी नहीं पाते, बट पूछना भी है तो कुछ ना कुछ तो छोड़ना ही पड़ेगा। सीटीसी बताइएगा ना। और ये क्योंकि सीसीआई में भी पूछा गया था, उसके अलावा IBPS AFO में पूछा गया, तो ये चीजें इंपॉर्टेंट है। अभी पूछा गया टी कल्टीवेशन कौन से सॉइल में होता है। टी कल्टीवेशन कहाँ होता है, सोचिए, प्लांटेशन क्रॉप है। प्लांटेशन क्रॉप जहाँ पे बहुत लार्ज एरिया में हम स्टेट में फार्मिंग कर रहे हैं, कहाँ पे करते हैं, नहीं पहाड़ों में, बड़े बड़े पहाड़ हैं, जनरली पहाड़ों में कौन सी सॉइल होती है, acidic. Acidic soil is preferable. According to the CRIDA, CRIDA क्या है, Central Research Institute for Dryland Agriculture, कहाँ है, हैदराबाद में। क्या करता है, ड्राईलैंड Agriculture. हैदराबाद में एक और रिसर्च इंस्टीट्यूट है, कौन सा है, इक्रीसेट। क्या करता है, International Centre for Centre for Research in Semi Arid Tropic. Similarly आपको कोई एक और कोई इंस्टीट्यूट हमने सुना है, वो कौन सा है, CAZRI, Central Arid, Arid Zone Research Institute. और भी अगर कोई इससे रिलेटेड है कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा। इन्होंने क्या बताया कि भैया मिनी इन्होंने क्रीडा ने डेप्थ बताई है डीप टिलेज की। अब यही क्वेश्चन लास्ट ईयर दो बार पूछा गया, सीसीआई में भी एएफओ में भी। क्या है, मैंने अभी आपको पहले बताया, हम क्लासीफाई ही ऐसे करते हैं कि हम प्राइमरी टिलेज किसको बोल रहे हैं, जहां पे हमको 15 सेंटीमीटर से ज्यादा डीप प्लॉइंग करनी पड़े। हम सेकेंडरी टिलेज किसको बोल रहे हैं, जहां पे हमको लेस देन 15 सेंटीमीटर से कम की टिलेज करनी पड़े। तो ये चीज है। अब प्राइमरी टिलेज को हम किस में मान लेते हैं, डीप डीप प्लॉइंग में मानते हैं, और सब सॉइलिंग डिफरेंट हो जाती है, 30 सेंटीमीटर से या 40 सेंटीमीटर से ऊपर जाती है। तो यहाँ ने क्लासीफाई किया उन्होंने 5 टू 6 डेप्थ सैलो और 15 टू 20 मीडियम डीप, और यहाँ पे fifteen, twenty five to 30 को डीप प्लॉइंग में क्लासीफाई किया। तो ये आपको ध्यान रखना है। ओके, ये क्वेश्चन दो बार पूछा जा चुका है। Which type of water refers to the water present in soil and available for plant? बिल्कुल जैसा प्लांट वैसा आंसर, सिंपल सा। प्लांट किस कलर का, ग्रीन कलर का, आंसर क्या है, ग्रीन। ग्रीन वाटर हम किसको बोलते हैं, ग्रीन वाटर उसको बोलते हैं जो लाइफ के साथ एसोसिएटेड है, जो हमारी लाइफ लिविंग के साथ एसोसिएटेड है, उसको हम ग्रीन वाटर बोलते हैं। ब्लू वाटर हम किसको बोलते हैं, ब्लू है पानी, पानी कहाँ, समुद्र में, इधर नदियों में, ये सारा पानी क्या है, ब्लू वाटर। ग्रे वाटर क्या है, जिसको हमने एक बार यूज कर चुके हैं, रीयूज करना है तो ग्रे वाटर है ना। घर का वेस्ट, ये सारा चीज किसमें आता है, ग्रे वाटर। रेड वाटर कुछ नहीं होता है। तो ये ध्यान रखना, ये हमसे क्या पूछा, ग्रीन वाटर। तो green water, blue water, grey water नाम के अकॉर्डिंग क्लासीफाई कर सकते हैं। ग्रीन मतलब हरा, हरा मतलब प्लांट हरा, लाइफ, तो ग्रीन वाटर है। ब्लू मतलब ब्लू है, पानी पानी, ऐसे याद कर लीजिए। Then enzyme use for tenderization of meat, ये तो सिंपल सी चीज हो गई। एंजाइम को यहाँ पे पूछा है, हालांकि कौन सा एंजाइम है, ये हमारा किससे निकलता है, पपेन से हम एक्सट्रैक्ट करते हैं एंजाइम को, या फिर वहां पे ये एंजाइम बनता है, और बेसिकली वो किसके लिए यूज कर किया जाता है, टेंडराइजेशन के लिए। 1963 में जब ग्रीन रेवोल्यूशन चल रहा था, जिसकी इतनी बड़ी बात हमने की, तो दो ड्वार्फ हाई यील्डिंग वैरायटी को लाया गया सीमेंट से। अब डायरेक्ट लाया गया, यहाँ पे देखो इंपोर्ट की बात की गई, तो इसको हम क्या बोलते हैं, प्राइमरी इंट्रोडक्शन।
मतलब जब हम विदेश से सीधे यहाँ ले आए किसी भी वैरायटी को बिना किसी चेंज किए हमने यहाँ लगा दी, उसको हम बोलते हैं primary introduction. Example Kalyan so, sorry Larma Roho और सोनारा 64। अब हमने थोड़ी सी अपनी माथापच्ची करी और उसमें कुछ यहाँ की क्रॉप से क्रॉस करा दिया और अपनी नई वैरायटी बना दी जो हमने बनाई कल्याण सोना सोनालिका, उनको हम क्या बोलते हैं? सेकेंडरी इंट्रोडक्शन, क्योंकि इसके जीन बाहर के हैं, हमने कैसे ड्वार्फ करा, बाहर के जीन से क्रॉस करा के। सो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या है? लर्मा रोहो और सोनारा 64। जया एंड पद्मा आप देखेंगे यहाँ की वैरायटीज हैं, लर्मा रोहो और यहाँ पे जया तो बाहर, जया तो हमारी वैरायटी है, ठीक है। What was the key component in white revolution? Green revolution की तरह व्हाइट रेवोल्यूशन में क्या की कंपोनेंट थे? क्रॉस ब्रीड काउ का इंट्रोडक्शन किया, हाँ भाई, जैसे ग्रीन रेवोल्यूशन में हमने केमिकल लाए, यहाँ हम क्रॉस ब्रीड लाए और इतना क्रॉस ब्रीड कराया हमने कि आज हमारे जो हमारी इंडिजिनस ब्रीड है साहिवाल है वो बहुत ज्यादा मिक्स हो गई है। एवोल्यूशन ऑफ कोऑपरेटिव्स ये हुआ और कोऑपरेटिव हम सफलता मानते हैं इसको, और improvement of feed and livestock ये तो हुआ ही, so all of them is again correct answer है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है national centre for the organic and the natural farming is located at, कहाँ है? गाजियाबाद में है। क्वेश्चन अभी रिसेंटली यूके ट्रिपल एस सी और एक और एग्जामिनेशन में पूछा गया। Various type of cloud, thunderstorm, cyclone, anti cyclone, ये सारे तिकड़म कहाँ होती है? ये सब यहीं पे होता है, क्योंकि इसके ऊपर कुछ नहीं होता। इसके ऊपर आप देखोगे बाकी सारी चीजें होती है। और टेम्परेचर भी आप देखिए डिक्रीज होने लग जाता है। तो यहाँ पे पहले देखिए टेम्परेचर यहाँ बढ़ रहा है, फिर यहाँ पे घट रहा है, फिर यहाँ पे फर्दर घट रहा है और फिर यहाँ पे फिर बढ़ रहा है। तो ये टेम्परेचर के वेरिएशन हैं, ये भी आप देखिएगा, ध्यान से रखिएगा। मैक्सिमम चीजें जो हमारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जनरली ट्रोपोस्फेयर से रिलेटेड ही पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सीड जिसको हम बहुत लंबे टाइम तक नहीं स्टोर कर सकते हैं, उसका एग्जाम्पल पूछा है। ऑर्थोडॉक्स क्या है, जिनको हम ड्राई कर सकते हैं at a moisture level less than five degree, five percentage या इसके आसपास, तो मतलब इनको तो हम बहुत लंबे टाइम तक स्टोर कर सकते हैं। रिकैल्सिट्रेंट क्या है, इसको 30% से कम के मॉइस्चर में सेव नहीं किया जा सकता, वो अपनी वायबिलिटी को लूज कर देगा, मैंगो नहीं सेव कर पाओगे लंबे टाइम तक। आंसर क्या है? रिकैल्सिट्रेंट। इंटरमीडिएट इन दोनों के बीच का हो गया, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या है? Recalcitrant seed. Next and the last question of the day, which of the following is the apex organization of marketing cooperatives for agriculture produce in India? APEDA, NAFED, NABARD, FCI, CWC, सबके एग्जामिनेशन दे दिया। I think NAFED का ही एग्जामिनेशन नहीं दिया और वही इसका आंसर है। ऑप्शंस क्या क्या है? Agriculture processed export development authority of India, APEDA ना, तो एपिडा किसके लिए है? एग्रीकल्चर प्रोसेस रिलेटेड जितने भी फूड आइटम्स हैं उसको एक्सपोर्ट से रिलेटेड काम करने के लिए। नेफेड क्या है? National agriculture marketing federation of India. ये क्या है? मार्केटिंग फेडरेशन है। फेडरेशन मतलब जब छोटी छोटी कंपनीज को हम बड़ा ग्रुप्स को ज्वाइन करके बड़ा बना देते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं? फेडरेशन। एक कोऑपरेटिव है, बहुत सारे लोग हैं, एक और कोऑपरेटिव बहुत सारे लोग हैं, उन सारे कोऑपरेटिव्स का एक समूह, उसको हम क्या बोलते हैं? फेडरेशन। नाबार्ड क्या National Bank for Agriculture and Rural Development, FCI Food Corporation of India, CWC Central Warehousing. तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या है? NAFED, Agriculture Cooperative Marketing Federation of India. ये किसको देखता है? कोऑपरेटिव्स की मार्केटिंग को देखता है। So this is all about these general agriculture questions. I hope कि आपको इनसे कुछ ना कुछ हेल्प जरूर मिलेगी एंड मैंने आई होप कि आपके कम टाइम में ज़्यादा चीज़ें डिस्कस की होंगी, अनावश्यक मैंने कोई भी चीज़ बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं की, ट्राई किया आपको कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दी जाए ऑप्शन से रिलेटेड, क्वेश्चन से रिलेटेड। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट टॉपिक आपके अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए ये भी ज़रूर बताइएगा, क्वेश्चन जो पूछे वो भी बताइएगा। Thank you for watching this video and have a very great day ahead.